Welcome to third lecture of coordination chemistry. इससे पहले हमने टर्मिनोलॉजी के बारे में पढ़ा था और वो टर्मिनोलॉजी में हमने लिगेंड्स के बारे में पढ़ा था, टाइप्स ऑफ लिगेंड्स वगैरह भी पढ़े थे हम लोगों ने, ठीक है। तो अब इसमें तीन टर्मिनोलॉजी और बची हुई है, ये हमारे पास कोऑर्डिनेशन नंबर, कोऑर्डिनेशन स्फीयर और ऑक्सीडेशन नंबर, इसे डिस्कस कर लेते हैं और फिर इसके बाद हम चलेंगे नोमेनक्लेचर की तरफ, जो कि इंपॉर्टेंट टॉपिक है इस चैप्टर का। ठीक, कोऑर्डिनेशन नंबर की अगर हम बात करें तो कोऑर्डिनेशन नंबर का मतलब क्या है? कोऑर्डिनेशन नंबर का मतलब है कि कोई भी सेंट्रल एटम लिगेंड्स से, लिगेंड्स के कोऑर्डिनेट बॉन्ड से, टोटल कितने कोऑर्डिनेट बॉन्ड से वो बंधा हुआ होता है, उसे हम बोलते हैं कोऑर्डिनेशन नंबर। जैसे एग्जांपल ले लेते हैं, हमारे पास एग्जांपल है K four F E C N six. इसी एग्जांपल से हम सभी चीज समझ रहे हैं तो इसी एग्जांपल से मैं समझाऊँगा। K four F E C N six. अब अगर इसमें देखा जाए तो के फोर तो काउंटर आयन हुआ। अगर हम इसमें इस कॉम्प्लेक्स की स्ट्रक्चर बनाते हैं तो बीच में है हमारे पास Fe और इसके सब तरफ है टोटल 6 सी एन यहाँ पर प्रेजेंट है, और इन 6 सी एन ने इस Fe के चारों तरफ टोटल कितने बॉन्ड बनाए हुए हैं, कोऑर्डिनेशन बॉन्ड, ये 6 बॉन्ड बनाए हुए हैं। तो इसका कोऑर्डिनेशन नंबर क्या हो जाएगा, इसका कोऑर्डिनेशन नंबर हो जाएगा टोटल 6। देखो सिंपल सी चीज है, ठीक है। एक और एग्जांपल ले लेते हैं। अगर मैं यहाँ पर लिख देता हूं C U E N twice, ठीक है, इस कॉम्प्लेक्स की बात करता है, काउंटर आयन से हमें कोई मतलब नहीं है तो काउंटर आयन मैं भी यहाँ पर लिख नहीं रहा हूँ। C U E N twice. अब यहाँ पर क्या होगा, देखो इस कॉम्प्लेक्स की स्ट्रक्चर किस तरीके से बनेगी, बीच में है सी यू. अब देखने में तो ऐसा लग रहा है कि यहाँ पर दो लगा हुआ है, मतलब दो ई एन प्रेजेंट है, तो इसका कोऑर्डिनेशन नंबर 2 होगा, लेकिन नहीं, ई एन क्या होता है, ई एन हमारे पास बाइडेंटेट लिगेंड होता है। बाइडेंटेट लिगेंड मतलब इसकी स्ट्रक्चर कैसी होती है, इसकी स्ट्रक्चर कुछ इस तरीके से होती है, मतलब यहाँ पर एक ही लिगेंड दो कोऑर्डिनेट बॉन्ड बना सकता है, एक कोऑर्डिनेट बॉन्ड ये और दूसरा कोऑर्डिनेट बॉन्ड ये। इसी तरीके से दो, अ, ई एन प्रेजेंट है यहाँ पर, तो हम दूसरा ई एन बनाएँगे, एथिलीन डाइएमाइन, ये दूसरा ई एन है, ठीक है। तो दो कोऑर्डिनेट बॉन्ड ये बना लेगा, तो टोटल कितने कोऑर्डिनेट बॉन्ड हो गए कॉपर के चारों तरफ, टोटल 4 कोऑर्डिनेट बॉन्ड हो गए, तो इसका कोऑर्डिनेशन नंबर क्या हुआ, 4 हुआ है, ठीक है। अगर इसी तरीके से हम बात करें कि Fe के साथ में हम लिख देते हैं EDTA, तो देखो EDTA हम पहले ही बता चुके हैं। EDTA जब हमने लिगेंड्स में पढ़ा था स्ट्रक्चर के साथ पढ़ाया था। EDTA कौन सा डेंटेट लिगेंड होता है, EDTA होता है हमारे पास हेक्साडेंटेट। अब हेक्साडेंटेट लिगेंड है, इसका मतलब Fe के चारों तरफ टोटल कितने कोऑर्डिनेट बॉन्ड बने होंगे, टोटल 6 कोऑर्डिनेट बॉन्ड बने होंगे। तो इसका जो कोऑर्डिनेशन नंबर हुआ वो कितना हुआ, कोऑर्डिनेशन नंबर हुआ इसका 6, ठीक है। सिंपल सी चीज है, उम्मीद करता हूँ ये समझ में आ गई होगी अच्छे से।
एक एग्जांपल यहाँ पर भी दिया हुआ है, देखो C U N H three four S O four. अब एन एच थ्री क्या होता है? एन एच थ्री तो मोनोडेंटेट लिगेंड होता है। मोनोडेंटेट मतलब एक एन एच थ्री एक बॉन्ड बनाता है, तो चार एन एच थ्री कितने बॉन्ड बनाएँगे? चार बॉन्ड बनाएँगे। तो इसका कोऑर्डिनेशन नंबर कितना हुआ? इसका कोऑर्डिनेशन नंबर हुआ यहाँ पर फोर। ठीक, सिंपल सी टॉपिक है। अब देखो हम बात करते हैं आगे, नेक्स्ट है हमारे पास कोऑर्डिनेशन स्फेयर। अब कोऑर्डिनेशन स्फेयर क्या होता है? जब पहले मैंने एग्जांपल बताए थे सॉल्ट्स के बारे में बता रहा था, वहीं मैंने बता दिया था कि कोऑर्डिनेशन स्फेयर क्या होता है। कोऑर्डिनेशन स्फेयर का मतलब है, जैसे हमने कोई भी एक एग्जांपल लिया, फिर से अगेन हम एग्जांपल लेते हैं K four F E C N six, तो यहाँ पर फोर के प्लस तो हुआ काउंटर आयन, और बाकी का बचा हुआ पार्ट जो कि इस कॉम्प्लेक्स मतलब इस ब्रैकेट के अंदर लिखा हुआ है, इस कंप्लीट ब्रैकेट को हम क्या बोलेंगे? इस कंप्लीट, कंप्लीट ब्रैकेट को हम बोलेंगे कोऑर्डिनेशन स्फेयर। मतलब सेंट्रल मेटल और लिगेंड्स दोनों ही इसके अंदर आ जाते हैं। ठीक, डेफिनेशन देखो, the central metal ion and the ligands that are directly attached to are enclosed in a square bracket called coordination sphere और फर्स्ट स्फीयर ऑफ अट्रैक्शन। ठीक, नेक्स्ट है हमारे पास थर्ड इंपोर्टेंट ऑक्सीडेशन नंबर और oxidation state of central metal ion. देखो इसके बारे में हम बात करते हैं ऑक्सीडेशन नंबर। ये हमने रिडॉक्स में ऑक्सीडेशन नंबर कैसे निकाला जाता है वहाँ हमने सीखा हुआ है। यहाँ पर किस तरीके से लिखते हैं, बस एक छोटा सा टॉपिक वो हमें समझना है। ऑक्सीडेशन नंबर क्या होता है ये तो हम सभी जानते हैं। किसी भी सेंट्रल मेटल के ऊपर जितना चार्ज होगा उसी को हम क्या बोलेंगे, ऑक्सीडेशन नंबर बोलेंगे। जैसे K four F E C N six, अगर हम यहाँ पर निकालना चाहते हैं आयरन का ऑक्सीडेशन नंबर, तो ऑक्सीडेशन नंबर देखो किस तरीके से निकाला जा सकता है। के फोर, एक के मतलब पोटेशियम के ऊपर कितना चार्ज होता है, प्लस वन, तो यहाँ पर प्लस वन को मल्टीप्लाई करेंगे हम फोर से, क्योंकि यहाँ पर टोटल चार पोटेशियम है। उसके बाद कौन आया, आयरन, तो आयरन का कोऑर्डिनेशन नंबर हमने मान लिया अभी एक्स प्लस, उसके बाद हम बात करें C N six, C N के ऊपर चार्ज होता है नेगेटिव, सी एन माइनस होता है, तो यहाँ पर चार्ज है minus one multiply by total छह सी एन है सिक्स। अभी हमें कंप्लीट न्यूट्रल दिखाई दे रहा है, न्यूट्रल मतलब टोटल चार्ज क्या हो जाएगा इसका, जीरो। सॉल्व करेंगे, four plus x minus six is equal to zero, तो एक्स इज इक्वल टू आया हमारे पास प्लस टू, मतलब आयरन के ऊपर कितना चार्ज होना चाहिए यहाँ पर, प्लस टू चार्ज होना चाहिए। यही प्लस टू क्या है, यही प्लस टू ऑक्सीडेशन नंबर है। सेंट्रल मेटल आयन के ऊपर जो भी हमारे पास चार्ज होगा उसे हम ऑक्सीडेशन नंबर बोलेंगे। इस एग्जांपल की बात कर लेते हैं, देखो C U N H three four twice, C U NH3 four और कंप्लीट कॉम्प्लेक्स के ऊपर चार्ज है यहाँ पर प्लस टू। अब हम यहाँ पर मान लेते हैं कि कॉपर का ऑक्सीडेशन नंबर है एक्स, तो ये लिखा हमने एक्स। NH3, NH3 क्या होता है? NH3 एक न्यूट्रल लिगेंड है। टाइप्स ऑफ लिगेंड में हमने पढ़ा था। CN एक नेगेटिव लिगेंड है, ये भी हमने पढ़ा था। ये हमें याद होने चाहिए तभी हम ऑक्सीडेशन नंबर निकाल सकते हैं। अगर याद नहीं है तो हम नहीं निकाल सकते। इन लिगेंड्स के नाम क्या होता है और कौन से लिगेंड के ऊपर कितना चार्ज होता है, ये सभी अभी डिटेल में आने वाला है नोमेनक्लेचर के अंदर, ठीक है। तो टेंशन लेने की जरूरत नहीं है कि ये किसके ऊपर कितना चार्ज है, ये हमें कैसे पता लगेगा, ये हमें याद रखना पड़ेगा। और सभी लिगेंड्स तुम्हें मैं लिख के दूँगा, यहाँ पर लिखे हुए मिलेंगे टेबल की फॉर्म में, वो सभी तुम्हें याद करने होंगे, ठीक। तो कॉपर के ऊपर चार्ज माना हमने भी एक्स, NH3 neutral है तो ये होता है zero, equal to complete complex के ऊपर चार्ज कितना है यहाँ पर टू, तो एक्स इक्वल टू क्या है यहाँ पर प्लस टू, तो कॉपर के ऊपर चार्ज क्या आएगा यहाँ पर प्लस टू चार्ज आएगा। तो ये इसका ऑक्सीडेशन नंबर क्या हुआ, इसका ऑक्सीडेशन नंबर हुआ यहाँ पर प्लस टू। कुछ ये एग्जाम्पल्स हैं जो हम लोगों को सॉल्व करने हैं। इसे पहले पॉज करके वीडियो को खुद सॉल्व करने की कोशिश करना, उसके बाद इसका आगे का सॉल्यूशन देखना। बिल्कुल सिंपल है, कोई डिफिकल्ट एग्जाम्पल नहीं है। यहाँ पर हमें क्या करना है, यहाँ पर हमें कॉम्प्लेक्स आयन के अंदर मेटल का ऑक्सीडेशन नंबर निकालना है। फर्स्ट देखते हैं हम लोग H G C N four minus two. तो यहाँ पर देखेंगे तो किस तरीके से निकालेंगे, मान लो एच जी का ऑक्सीडेशन नंबर है एक्स, तो यहाँ पर हम लिख सकते हैं एक्स, एच जी के बाद कौन आ रहा है सी एन, सी एन के ऊपर चार्ज होता है माइनस वन, तो इसे हम लिखेंगे minus one multiply by total चार सी एन है, minus one multiply by four. Total complex के ऊपर कितना चार्ज है माइनस टू, तो इक्वल टू माइनस टू। तो यहाँ पर आया हमारे पास x minus four equal to minus two, x is equal to क्या हो जाएगा प्लस टू। मतलब यहाँ पर मरकरी किस स्टेट में है, यहाँ पर mercury H G plus two की स्टेट में है, ठीक। Second example C O N H three twice C L four plus three, तो यहाँ पर सी ओ का ऑक्सीडेशन हमने माना प्लस सॉरी एक्स, उसके बाद N H three, N H three neutral होता है तो टोटल चार्ज क्या हो जाएगा जीरो। उसके बाद सी एल फोर मतलब माइनस फोर, एक सी एल के ऊपर माइनस वन चार्ज होता है, चार सी एल के ऊपर माइनस फोर हो जाएगा, इक्वल टू टोटल चार्ज है यहाँ पर प्लस थ्री। तो यहाँ पर टोटल ऑक्सीडेशन नंबर अगर देखा जाए तो टोटल ऑक्सीडेशन नंबर हो जाएगा हमारे पास सेवन। थर्ड की बात करते हैं, देखो थर्ड एग्जांपल है हमारे पास F E C N four minus two, तो एफ ई के लिए ऑक्सीडेशन नंबर हमने कंसिडर किया एक्स, उसके बाद सी एन के लिए minus four equal to minus two, तो एक्स is equal to क्या आ जाएगा हमारे पास plus two, F E plus two की फॉर्म में।
Next one PtCl6 minus two, तो PT का oxidation number X, chlorine minus one होता है तो टोटल सिक्स क्लोरीन है तो सिक्स क्लोरीन के लिए हो जाएगा minus six is equal to total complex के ऊपर चार्ज है माइनस टू, तो एक्स इज इक्वल टू क्या हो जाएगा यहाँ पर प्लस फोर, मतलब पीटी का किस फॉर्म में है यहाँ पर पीटी प्लस फोर की फॉर्म है, उसका oxidation number plus four, simple से है हमारे पास ये। नेक्स्ट है हमारे पास देखो rules for writing formula of coordination compound. मतलब हम ये जो फॉर्मूला लिख रहे हैं ये किस बेस पर लिख रहे हैं, जैसे मैंने लिखा K four F E C N six, तो इसको लिखने का कोई तरीका होगा, मैं ऐसा क्यों नहीं लिख रहा हूँ कि मैं यहाँ पर लिख देता हूँ F E C N six, इसके बाद अगर मैं के फोर लिख दूँ तो कैसा लिखना करेक्ट होगा, या फिर मैं ऐसे लिख दूँ C N six F E और के फोर यहाँ लिख दूँ, क्या ऐसा लिखना करेक्ट होगा? तो ऐसा नहीं है कि मैं यहाँ पर कुछ भी रैंडमली लिख रहा हूँ, इन सभी के रूल फॉलो किए जाते हैं। आयन पहले लिखा जाएगा और कौन सा आयन बाद में लिखा जाएगा, ठीक है। तो उस रूल को हम एक बार देख लेते हैं। टोटल तीन रूल हैं हमारे पास, बिल्कुल इजी है फॉर्मूला लिखने के तरीके। पहला रूल है हमारे पास, देखो formula of cation whether simple और complex must be written first followed by ion. मतलब जैसे मैंने फर्स्ट लेक्चर में ही बताया था कि जब भी कोई फॉर्मूला लिखा जाता है, या तो वो सिंपल सॉल्ट हो, कॉम्प्लेक्स सॉल्ट हो, कोई सा भी सॉल्ट हो, उसमें क्या लिखा जाता है, सबसे पहले कैटायन लिखा जाता है, उसी के बाद एनायन लिखा जाता है। तो यहाँ पर भी जैसे अगर हम NaCl लिखते हैं तो हम कभी भी ClNa नहीं लिखते, हम हमेशा क्या लिखते हैं NaCl। क्यों? क्योंकि यहाँ पर जो कैटायन है Na plus वो पहले लिखा जाएगा और जो एनायन है Cl minus वो बाद में लिखा जाएगा। इसी तरीके से यहाँ पर कॉम्प्लेक्स आयन में भी जैसे हमने लिखा K4FeCN6, तो K4 पहले क्यों लिखा गया है, क्योंकि ये कैटायन है, ठीक है। ये क्या होगा हमारे पास, कैटायन। अब जो बाद वाला टर्म होगा, पहले हमेशा काउंटर आयन होगा तो कैटायन होगा, बाद में अगर हमारे पास कॉम्प्लेक्स है तो एनायन होगा। इन केस अगर हमारे पास कॉम्प्लेक्स आयन पॉजिटिव होता है, कैटायनिक होता है, और काउंटर आयन नेगेटिव होता है, तो काउंटर आयन को हम बाद में लिखेंगे और कॉम्प्लेक्स को हम पहले लिखेंगे। मतलब कहने का मतलब यह है कि जो कैटायन होगा वही पहले होगा, जो एनायन होगा वो हमेशा बाद में होगा, ठीक, सिंपल। सेकंड रूल है कोऑर्डिनेशन स्फीयर में यहाँ पर अगर एक से ज्यादा लिगेंड होते हैं, यहाँ पर तो एक ही टाइप का लिगेंड है, अगर हमारे पास एक से ज्यादा लिगेंड होते हैं, जैसे पहले एग्जांपल में भी हमने देखा था कि हमारे पास NH3 भी आ जाता है, Cl भी आ जाता है, NO plus भी आ जाता है, तो उसे किस तरीके से हम लिख सकते हैं। लिखने का सही तरीका तो यह है कि हम सबसे पहले एनायनिक लिगेंड लिखते हैं, सबसे पहले एनायनिक, उसके बाद न्यूट्रल लिगेंड लिखा जाएगा और उसके बाद कैटायनिक लिगेंड लिखा जाएगा। ये हमारे पास लिखने का एक फिक्स रूल होता है, लेकिन मैक्सिमम केसेस में ये फॉलो नहीं किया जाता।
अगर हमें एग्जाम में भी या तुम भी अगर एग्जाम में लिखो तो जरूरी नहीं है इस रूल को फॉलो करना कि हम पहले एनायनिक लिगेंड ही लिखें। ये 100% एक्यूरेट फॉर्मूला और 100% एक्यूरेट फॉर्मूला कभी भी फॉलो नहीं किया जाता। हम जल्दबाजी में बेशक कैटायन को पहले लिख दें, न्यूट्रल को पहले लिख दें, कोई उसे गलती नहीं मानी जाती, ठीक है। लेकिन आईयूपीएसी ने रूल्स फिक्स किए हुए हैं, इसीलिए हमें थोड़े पढ़ने पड़ते हैं, ठीक। एग्जाम्पल देख लेते हैं हम। देखो जैसे हमारे पास एग्जाम्पल है एन ए, सॉरी यहाँ पर ये पी आर लिखा हुआ है, एक्चुअल में ये पी टी होना चाहिए था, यहाँ पर सेंट्रल एटम प्लेटिनम है, P T, N A P T B R C L N O plus two twice N H three and N O. अब अगर इसे हम सीक्वेंस में लिखें तो सीक्वेंस में किस तरीके से लिखा जाएगा, यहाँ पर देखो एन ए सबसे पहले लिखा हुआ है, तो इसका मतलब एन ए क्या हुआ, एन ए हुआ हमारे पास कैटायन। यहाँ पर चार्ज लगा देता हूं मैं, एन ए क्या हो जाएगा, कैटायन। तो इसका मतलब ये जो पूरा कॉम्प्लेक्स है ये एक एनायनिक कॉम्प्लेक्स है। उसके बाद पीटी क्या है हमारे पास, सेंट्रल मेटल। अब सेंट्रल मेटल के बाद जितने भी हमें लिखना है वो सभी लिखना है हमें लिगेंड। अब लिगेंड्स को किस तरीके से अरेंज किया गया है, देखो लिगेंड्स पे सबसे पहले डाले गए हैं यहाँ पर anionic ligand, B R minus C L minus, ठीक है। उसके बाद एनओ टू माइनस, उसके बाद एन एच थ्री और उसके बाद यहाँ पर लिखा गया है एनओ, ठीक है। मतलब लिखने का अगर सही से तरीका, तो सही तरीका है, सबसे पहले हमने कैटायनिक लिखा, काउंटर आयन यहाँ पर कैटायन है, उसके बाद सेंट्रल मेटल और उसके बाद जितने भी लिगेंड्स हैं। अच्छा, अगर एक से ज्यादा हमारे पास एनायनिक, न्यूट्रल या कैटायनिक लिगेंड हो जाते हैं एक ही कैटेगरी में, जैसे एक से ज्यादा एनायनिक लिगेंड हो गए, तो उसे हम अल्फाबेटिकली ऑर्डर में लिखेंगे। जैसे यहाँ पर बी आर माइनस और सी एल माइनस दो एनायनिक लिगेंड है, तो इसे अल्फाबेटिकली ऑर्डर में लिखा हमने, बी आर में बी पहले आता है तो इसलिए हमने बी आर पहले चूज किया, बी आर के बाद आएगा सी एल, उसके बाद यहाँ पर एक्चुअल में प्लस टू लिखा गया है, प्लस टू नहीं यहाँ पर माइनस टू होना चाहिए था, यह है एनओ टू माइनस, ठीक। उसके बाद न्यूट्रल लिगेंड है हमारे पास एन एच थ्री और उसके बाद कैटायनिक लिगेंड है हमारे पास एनओ प्लस, ठीक है। ये तरीका है यहाँ पर लिखने का, ठीक। ये इतना ज्यादा इंपॉर्टेंट नहीं है, अगर हम फॉर्मूला उल्टा सीधा भी लिख दे तो चल जाता है, ठीक है। फॉर्मूले के इसके कोई भी मार्क्स वगैरह या कोई क्वेश्चन यहाँ से नहीं पूछा जाता। जो क्वेश्चन पूछा जाता है वो पूछा जाता है नॉमेनक्लेचर से, मतलब हमें फॉर्मूला दिया होगा और उससे नाम लिखवाया जाएगा। अब वो नाम हम किस तरीके से लिख सकते हैं, तो उसके लिए रूल्स हमें इंपॉर्टेंटली पढ़ने हैं और वो रूल्स हमारे पास ये रहे। रूल्स में देखिए, एक बार रूल्स तुमने बोर्ड में पढ़ भी लिए होंगे, एक बार फिर मैं समझा देता हूं। इसके बाद हम ज्यादा फोकस करेंगे इसके एग्जाम्पल्स पर और लिगेंड्स के नाम पर, ठीक है। रूल्स हैं, पहला रूल है हमारे पास, in naming the entire complex the name of cation is given first and anion second.
जैसा एग्जांपल मैं दे रहा था सोडियम क्लोराइड NaCl, तो यहाँ पर पहले कौन आता है? कैटायन, तो नाम हमने किसका लिखा पहले? कैटायन का, सोडियम। उसके बाद कौन आया? एनायन, तो हमने नाम किसका लिखा? क्लोराइड, क्लोरीन का, ठीक है। इसी तरीके से कॉम्प्लेक्स में भी यही होगा, हमेशा पहले किसका नाम लिखा जाएगा? कैटायन का, और उसके बाद किसका नाम लिखा जाएगा? एनायन का। फर्स्ट रूल हमारे पास। सेकंड रूल की बात करते हैं, कॉम्प्लेक्स आयन के अंदर जो हमें लिगेंड्स के नाम लिखने हैं उनसे पहले हमें सेंट्रल मेटल का नाम लिखना है। मतलब जैसे फॉर एग्जांपल, एक एग्जांपल ले लेते हैं फिर से हम लोग K four F E C N six. अब देखो क्या होगा इसमें, कैटायन कौन है? सिंपल सी बात है, अगर पोटेशियम पहले आ रहा है तो पोटेशियम ही कैटायन होगा, तो सबसे पहले नाम लिखा जाएगा पोटेशियम का, पोटेशियम का हमने नाम लिखा। फिर यहाँ पर एक स्पेस छोड़ा जाएगा और इस स्पेस के बाद इस कॉम्प्लेक्स का नाम लिखा जाएगा, ठीक है, ये कॉम्प्लेक्स जो भी है। अब इस कॉम्प्लेक्स का नाम कैसे लिखना है? सबसे पहले हमें सेंट्रल मेटल से पहले लिगेंड्स के नाम लिखना है। मतलब यहाँ पर क्या नाम लिखे जाएँगे? जितने भी लिगेंड्स प्रेजेंट होंगे उन सब लिगेंड्स के नाम लिखना है। जब सभी लिगेंड्स के नाम खत्म हो जाएँ उसी के बाद हमें सेंट्रल मेटल का नाम यहाँ पर लिखना है, ठीक है। तो फॉर्मेट क्या होगा? फॉर्मेट पहले जो भी आए कॉम्प्लेक्स या काउंटर आयन उसका नाम लिख दिया। जैसे इन केस यहाँ पर, इस केस में काउंटर आयन पहले आया, मतलब वो कैटायन था, नाम लिख दिया। उसके बाद एक स्पेस छोड़ के फिर हमें क्या करना है? कॉम्प्लेक्स का नाम लिखना है। कॉम्प्लेक्स में पहले लिगेंड्स के नाम, उसी के बाद सेंट्रल मेटल के नाम, ठीक है। अब हमारे पास बात आती है लिगेंड्स के नाम किस तरीके से लिखे जाएँ। तो सेकंड रूल कंप्लीट हुआ, सेंट्रल मेटल से पहले हमें लिगेंड्स के नाम लिखना है, ठीक। लिगेंड्स के नाम किस तरीके से लिखेंगे? देखो जनरली जितने भी नेगेटिव लिगेंड होते हैं वो सभी किस पर खत्म होते हैं? ओ पर। जैसे Cl minus, ये क्या है हमारे पास? क्लोरीन, तो इसे हमने क्या किया? क्लोरो। ये क्या है हमारे पास? साइनाइड, तो इसे हमने क्या लिखा? साइनो। ये क्या है हमारे पास? हाइड्रोजन, तो इसे क्या लिखा हमने? हाइड्रिडो, ठीक है। और जितने भी लिगेंड्स के नाम है वो टेबल की फॉर्म में भी आगे आने वाले हैं। न्यूट्रल लिगेंड के नाम उसी तरीके से होते हैं जैसे वो पहले से कंसिडर होते हैं। जैसे M E N H two, ये न्यूट्रल लिगेंड है, तो ये इसका नाम क्या लिखना है हमें? मिथाइल एमाइन। इसे एमाइनो नहीं करना, लास्ट में ओ नहीं लिखना, न्यूट्रल लिगेंड है, सिंपल नाम लिखा जाएगा एमाइनो, ठीक है। और कुछ लिगेंड्स ऐसे भी होते हैं जिनके स्पेशल अलग ही नाम होते हैं, जैसे वाटर, वाटर का फॉर्मूला बेशक H2O होता है, ये एक न्यूट्रल लिगेंड है, लेकिन इसे हम H2O नहीं लिखेंगे, इसे हम क्या लिखेंगे? एक्वा लिखेंगे। इसका नाम हमेशा एक्वा लिखा जाएगा। अमोनिया के लिए क्या यूज में लिया जाएगा? अमोनिया के लिए आएगा यहाँ पर एमाइन यूज में आएगा। CO के लिए क्या होगा यहाँ पर? कार्बोनिल यूज में आएगा। NO के लिए क्या यूज में आएगा? नाइट्रोसिल, ठीक है। तो कुछ स्पेशल लिगेंड्स होते हैं जिनके स्पेशल नाम होते हैं, ठीक। थर्ड रूल हुआ हमारे पास। अब फोर्थ रूल की बात करें, फोर्थ रूल है हमारे पास, अगर कोई भी एक लिगेंड बार बार रिपीट होता है, जैसे Cl4 आ जाए, CN6 आ जाए, तो हमें क्या लगाना है वहां पर? प्रीफिक्स लगाना है। और प्रीफिक्स क्या होता है?
दो के लिए डाई, तीन के लिए ट्राई, चार के लिए टेट्रा, पाँच के लिए पेंटा, छह के लिए हेक्सा एंड कंटिन्यूअसली इसी तरीके से जैसा हमने आईयूपीएसी नोमेनक्लेचर में पढ़ा है सेम उसी तरीके से। अगर लिगेंड के नाम में पहले से ही डाई, ट्राई, टेट्रा, पेंटा ये वर्ड यूज में आ रहे हैं, लिगेंड के नाम में पहले से ही ये वर्ड यूज में आ रहा है और वो खुद रिपीट हो रहा है, तो फिर हम डाई ट्राई यूज नहीं लेंगे, फिर हम यूज लेंगे दो के लिए यूज में लिया जाएगा बिस, तीन के लिए ट्रिस, चार के लिए टेट्राकिस, पाँच के लिए पेंटाकिस, इस तरीके से कंटिन्यूअसली। एग्जाम्पल दे देता हूं, जैसे अगर हमने लिखा सी यू ई एन ट्वाइस, तो अब हमें ई एन ट्वाइस को लिखना है। ई एन का नाम होता है एथिलीन डाइएमाइन, ई एन का नाम है एथिलीन डाइएमाइन, ठीक है। अब देखो इसके नाम में पहले से ही डाई यूज में आया हुआ है क्योंकि यहाँ पर दो एमाइन आ रहे हैं, तो इससे पहले जो प्रीफिक्स आएगा उसमें मैं डाई ई एन नहीं लिखूँगा, डाई एथी, डाई एथिलीन डाई एमाइन नहीं लिखूँगा, मैं लिखूँगा यहाँ पर बिस, ठीक है। क्यों? क्योंकि नाम में पहले से ही डाई ऑलरेडी प्रेजेंट है, तो यहाँ पर हमने क्या लगाया, बिस। बिस किस लिए लगाया? क्योंकि यहाँ पर दो लिगेंड है ई एन के, तो हमने लगाया बिस। अगर यहाँ पर होता सी यू सी एल फोर, तो सी एल का नाम क्या है, क्लोरो। क्या क्लोरो नाम में कहीं डाई ट्राई टेट्रा है? नहीं, तो हम यहाँ पर सिंपल टेट्राक्लोरो लिख सकेंगे। सिंपल क्या हो जाएगा हमारे पास, टेट्राक्लोरो हो जाएगा। तो आ गया होगा ये समझ में, डाई ट्राई कब आता है और बिस ट्रिस कब आता है, ठीक। फिफ्थ रूल है हमारे पास कि जब भी सेंट्रल मेटल का नाम लिखा जाएगा तो सेंट्रल मेटल के नाम के साथ ब्रैकेट में उसका ऑक्सीडेशन नंबर रोमन नंबर्स में लिखा जाएगा, ठीक है। जब हम नाम लिखना सीखेंगे और अच्छे से समझ में आ जाएगा कि रोमन नंबर्स में हम किस तरीके से ऑक्सीडेशन नंबर लिखेंगे। नेक्स्ट रूल है हमारे पास, अगर कॉम्प्लेक्स आयन, अगर कॉम्प्लेक्स आयन हमारे पास नेगेटिव है तो उस नेगेटिव कॉम्प्लेक्स आयन में जो सेंट्रल मेटल होगा उसके पास सफिक्स एट लिखना जरूरी है। जैसे Fe को हम लिख देंगे फेरेट, अगर ये नेगेटिव कॉम्प्लेक्स है तो ही। अगर ये पॉजिटिव कॉम्प्लेक्स होगा तो हम नाम एज इट इज लिखेंगे, लेकिन अगर ये नेगेटिव कॉम्प्लेक्स आयन है तो हम क्या लिखेंगे यहाँ पर एट। कॉपर है तो हमने देखो एट लगाया, क्या बनाया, क्यूप्रेट। निकल है तो उसे हम लिखेंगे निकलेट। कोबाल्ट है तो उसे हम लिखेंगे कोबाल्टेट, ठीक है। ठीक, अगर हमारे पास एक से ज्यादा लिगेंड्स प्रेजेंट है, एक से ज्यादा टाइप के लिगेंड्स प्रेजेंट है, तो हमें लिगेंड के नाम अल्फाबेटिकली ऑर्डर में अरेंज करने हैं। जैसे अगर हमारे पास एमाइंस भी प्रेजेंट है और Cl क्लोरीन भी प्रेजेंट है, तो हमें क्या देखना है, हमें देखना है कि एमाइंस में लिखा जाएगा यहाँ पर एमाइंस का ए एंड क्लोरीन का सी। दोनों में अल्फाबेटिकली फर्स्ट कौन आता है, दोनों में अल्फाबेटिकली फर्स्ट आता है हमारे पास एमाइंस में ए, तो एमाइंस पहले लिखा जाएगा, एमाइन पहले लिखा जाएगा, ठीक।
ठीक है, तो सेंट्रल मेटल के लिए भी हमने जैसे बात किया था कि अगर सेंट्रल मेटल हमारे पास कॉम्प्लेक्स आयन में नेगेटिव कॉम्प्लेक्स आयन आता है तो सेंट्रल मेटल के लिए पीछे एट लगाना होगा। लेकिन कुछ हमारे पास सेंट्रल मेटल ऐसे हैं जिनके नाम पहले से ही फिक्स होते हैं, एज इट इज वही नाम यूज में लिए जाते हैं। जैसे बी के लिए बोरेट, एयू के लिए ओरेट, एजी के लिए अर्जेंटेट, हमेशा ये इसी तरीके से लिखे जाएँगे। एफई के लिए फेरेट, पीबी प्लम्बेट, और भी बहुत सारे हैं यहाँ पर देख सकते हो। यहाँ पर मैक्सिमम जो काम आने वाला है, मैक्सिमम हमारे पास एजी, अर्जेंटेट, फेरेट, प्लम्बेट, यही काम आते हैं। ओरेट भी बहुत कम आ, काम आएगा, टिन भी कम काम आएगा, कॉपर, कॉपर भी काम आता है, कॉपर के भी कॉम्प्लेक्स हमें आते हैं, ठीक है, क्वेश्चन में पूछे जाते हैं। तो ये चार तो याद रख सकते हो, बाकी को याद रखने की जरूरत नहीं है। और बोरेट का तो कोई मतलब नहीं है, ये कभी पूछा भी नहीं गया है, ठीक ठीक है। ब्रैकेट्स का यूज किस तरीके से किया जाता है हमें पहले से पता है कि जो बिग ब्रैकेट्स होते हैं वो कोऑर्डिनेशन स्फीयर के काम में आते हैं, ठीक है। यहाँ पर रोमन नंबर्स में ऑक्सीडेशन नंबर लिखा जाता है, और अगर कुछ नाम लिखा हुआ है मतलब वो क्या है, अंदर लिगेंड्स है, लिगेंड्स लिखे गए हैं, ठीक। ये इतना ज्यादा इंपॉर्टेंट नहीं है, ठीक है। तो ये कुछ रूल्स थे, पहले से भी पढ़े हुए होंगे तुम लोगों ने। अब ये किस तरीके से काम करते हैं और इन रूल्स को फॉलो करते हुए हम किसी भी कॉम्प्लेक्स के नाम कैसे लिख सकते हैं वो हम नेक्स्ट लेक्चर से पढ़ने वाले हैं। नेक्स्ट लेक्चर हमारा कंप्लीटली नोमेनक्लेचर के ऊपर ही बेस्ड होगा।